नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel all about jobs में। दोस्तों मैं आज आपके लिए एक बहुत अच्छा recruitment लेके आया हूँ जो HURL की तरफ से, यानी कि हिंदुस्तान आरवायक एंड रसल लिमिटेड की तरफ से है। इसमें basically diploma, BA, BSc, BCom qualification में मांग लिया गया है। इसमें फ्रेशर्स एक्सपीरियंस दोनों ही एलिजिबल है। आपको salary up to 5.8 lakhs per annum मिलने वाला है। इसमें आप लोग ऑल इंडिया कहीं से भी बिलोंग करते हो तो इसके लिए आप लोग एलिजिबल हो, आप लोग अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं, इस वीडियो में मैं हर एक चीज़ का डिटेल्स में बताने वाला हूँ। इसके एप्लीकेशन प्रोसीड्योर क्या है, इसका सिलेक्शन प्रोसीड्योर क्या है, कौन सा एप्लीकेशन, कौन सा एग्जामिनेशन सेंटर आपको दिया जाएगा और इसका कौन सा मतलब कैसे इसके एग्जामिनेशन होगा, सब कुछ मैं हर एक चीज़ डिटेल्स से बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट बात करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन जो आप लोग देख पा रहे हो। इसमें हिंदुस्तान आरवायक नेशनल लिमिटेड की तरफ से नोटिफिकेशन निकल के आया है। ये बेसिकली एक जॉइंट वेंचर कंपनी है जो अदर्स कुछ ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करती है। तो जो ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करती है वो मैं डिटेल्स से बता देता हूँ। तो फर्स्ट है Indian Oil Corporation Limited, then NTPC, then Coal India Limited, then Fertilizer Corporation of India Limited and Hindustan Fertilizer Corporation Limited. Next बात करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की तरफ। तो फर्स्ट जो पोस्ट निकल के आया है वो है फ्रेशर्स वालों के लिए। तो फर्स्ट जो पोस्ट है वो है केमिकल वालों के लिए। इसमें बेसिकली जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट का पोस्ट निकल के आया है जिसमें आपका 3 साल का डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग होना चाहिए। इसमें number of vacancy 39 number of vacancy है। अपर एज लिमिट इसमें 25 ईयर्स तक रखा गया है। नेक्स्ट मैकेनिकल वालों के लिए जिसमें जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट 1 का पोस्ट निकल के आया है। इसमें 3 साल का मैकेनिकल इंजीनियरिंग पे आपका डिप्लोमा होना चाहिए। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूँ तो 21 number of vacancy, upper age limit 25 years तक रखा गया है। नेक्स्ट इलेक्ट्रिकल वालों के लिए जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल है जिसमें आपका 3 साल का डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग पे होना चाहिए। अगर नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूँ तो 15 नंबर ऑफ वैकेंसी निकल के आया है जिसमें एज लिमिट है 25 years. Then junior engineer assistant instrumentation की तरफ से निकल के आया है जिसमें आपका 3 साल का डिप्लोमा इन इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग या कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स या कम्युनिकेशन या तो टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग पे आपका डिप्लोमा होना चाहिए। इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी है 15 और अपर एज लिमिट 25 ईयर्स तक रखा गया है। नेक्स्ट बात करते हैं एक्सपीरियंस वालों के लिए। जो एक्सपीरियंस वालों के लिए जो फर्स्ट पोस्ट निकल के आया है वो है एमोनिया डिसिप्लिन पे, जिसमें दोनों पोस्ट निकल के आया है वो है junior engineer assistant 2, next engineer assistant 1। तो दोनों के लिए आप लोगों को 3 साल का डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग पे होना चाहिए। जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट 2 के लिए 30 नंबर ऑफ वैकेंसी है, अपर एज लिमिट 30 ईयर्स तक रखा गया है, 5 साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट है जूनियर नेक्स्ट है इंजीनियर असिस्टेंट 1, जिसके लिए आपका 45 नंबर ऑफ वैकेंसी निकल के आया है। अपर एज लिमिट 35 ईयर्स तक रखा गया है। मिनिमम एक्सपीरियंस की बात करो तो उसमें 10 साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं यूरिया डिसिप्लिन की तरफ से, जिसमें भी same junior engineer assistant 2, engineer assistant 1 post निकल के आए हैं। दोनों पोस्ट के लिए आप लोगों के पास 3 साल का डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग पे होना चाहिए। Number of vacancy for junior engineer assistant के लिए 15 वैकेंसी निकल के आया है। एज लिमिट 30 ईयर्स तक रखा गया है, 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। Then engineer assistant 1 के लिए 30 नंबर ऑफ वैकेंसी निकल के आया है, 35 ईयर्स तक एज लिमिट रखा गया है, 10 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं ऑफसाइट और यूटिलिटी के तरफ से है, जिसमें same junior engineer assistant 2, engineer assistant 1 post निकल के आए। दोनों के लिए 3 साल का डिप्लोमा इन केमिकल या तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग पे होना चाहिए, जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूँ तो 15 नंबर ऑफ वैकेंसी है जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट 2 के लिए, जिसमें 30 ईयर्स तक एज लिमिट रखा गया है, 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इंजीनियर असिस्टेंट 1 के लिए 30 नंबर ऑफ वैकेंसी है, 35 ईयर्स तक एज लिमिट रखा गया है, 10 साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट है मैकेनिकल वालों के लिए। मैकेनिकल वालों के लिए भी सेम पोस्ट निकल के आया है जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट 2, इंजीनियर असिस्टेंट 1 के लिए। Then दोनों के लिए आप लोग के पास 3 साल का डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग होना चाहिए, जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसी है 33 नंबर ऑफ वैकेंसी है जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट 2 के लिए। अपर एज लिमिट रखा गया है 30 ईयर्स तक, 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट इंजीनियर असिस्टेंट 1 के लिए 36 नंबर ऑफ वैकेंसी है, 35 ईयर्स तक एज लिमिट रखा गया है, 10 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। Then electrical और इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के पोस्ट निकल के आया, जिसमें भी सेम है, आप लोग आपके हिसाब से देख लीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं स्टोर की तरफ से निकल के आया है, जिसमें junior store assistant 2, store assistant 1, store assistant 2, ये 3 पोस्ट निकल के आया है, जिसके लिए आप लोगों के पास BA, BSc, BCom full time degree होना चाहिए with 50% marks in aggregate होना चाहिए आपका डिग्री में। नेक्स्ट अगर नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूँ तो जूनियर स्टोर असिस्टेंट 2 के लिए 3 नंबर ऑफ वैकेंसी है, अपर एज लिमिट है 30, 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। स्टोर असिस्टेंट 1 के लिए 6 नंबर ऑफ वैकेंसी है, 35 आपका एज लिमिट रहने वाला है, 10 साल का एक्सपीरियंस चाहिए। और स्टोर असिस्टेंट 2 के लिए 3 वैकेंसी है, 40 ईयर्स तक आपका एज लिमिट रखा गया है और 15 ईयर्स तक आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट है फाइनेंस एंड अकाउंट की तरफ से, जिसमें आपका फुल टाइम बीकॉम डिग्री होना चाहिए। इसमें 2 पोस्ट निकल के आए हैं, junior account assistant 2 junior and account assistant 1। Junior account assistant 2 के लिए 6 नंबर ऑफ वैकेंसी है और 30 ईयर्स तक एज लिमिट रखा गया है, 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अकाउंट असिस्टेंट 1 के लिए 6 नंबर ऑफ वैकेंसी निकल के आया है, अपर एज लिमिट है 35 ईयर्स और 10 साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। ऐसे भी बहुत सारे पोस्ट निकल के आ रही है, तो आप लोग आपके हिसाब से वो देख लीजिएगा।
नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो इसमें अगर आप लोग फुल टाइम डिग्री के लिए आप लोग कर रहे हो तो उस टाइम आप लोग एलिजिबल हो। अगर आप लोग कोई भी पार्ट टाइम या तो डिस्टेंस एजुकेशन से आप लोग BA then BE BTech BSc BCom ये सब कुछ कर रहे हो तो उसके लिए आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं हो। और हर एक चीज़ में आपका मिनिमम 50% मार्क्स इन एग्रीगेट आपका डिग्री पे होना चाहिए। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो फॉर्म फिलअप करने के टाइम आपको CGPA, DGPA या OGPA को परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा as per the AICTE guideline. तो आपका जो यानी कि आपका यूनिवर्सिटी पे जो भी CGPA to percentage conversion rule है वो आपको फॉलो करना पड़ेगा, उसके बाद उसको कन्वर्ट करने के बाद इसमें डालना पड़ेगा। नेक्स्ट इसकी बात करते हो तो इसमें बेसिकली जो लैटरल एंट्री डिप्लोमा में अगर जो लैटरल एंट्री वालों है तो वो लोग भी इसमें एलिजिबल है। इसमें जो सब सब इसमें लिखा गया है उसके लिए जो परसेंटेज ऑफ एग्रीगेट जो मार्क्स होने वाला है वो आपका 4 सेमेस्टर यानी कि एक साल छोड़ के बाकी जो 2 साल का जो 2 साल मिला के जो 4 सेमेस्टर होता है तो उसका जो एग्रीगेट मार्क्स होगा वो कंसिडर किया जाएगा। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो इसमें जो आपका जो पोस्टिंग होने वाला है वो बेसिकली उत्तर प्रदेश, झारखंड या बिहार, ये बेसिकली 3 सिटीज़ में आपका होने वाला है। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो ये बेसिकली आपको ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा और ऑनलाइन अगर आप लोग इस एग्जामिनेशन में क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके लिए आपका 1 साल का प्रोबेशन पीरियड यानी कि ट्रेनिंग पीरियड रहने वाली है और उसके बाद आपका पोस्ट परमानेंट हो जाएगा। नेक्स्ट इसका सैलरी की बात करते हैं तो फ्रेशर्स वालों के लिए इसमें 3 लाख पर एनम मिलने वाला है। अगर आपके पास 5 साल का एक्सपीरियंस है तो उसके लिए एवरेज 4.1 लाख मिलने वाला है। अगर आपके पास 10 साल का एक्सपीरियंस है तो 4.9 लाख एवरेज पर एनम मिलने वाला है। अगर आपके पास 15 इयर्स का एक्सपीरियंस है तो उसके लिए आपको 5.8 लाख एवरेज पर एनम मिलने वाला है। नेक्स्ट सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ तो इसमें बेसिकली फर्स्ट होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा एंड उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो इसमें अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए इसमें www.hurl.net.in ये साइट पे आपको जाने के बाद अप्लाई करना पड़ेगा। मैं इस वीडियो में दिखाने भी वाला हूँ कैसे उस साइट में जाके उसमें अप्लाई करना है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट इसकी बात करते हो तो एग्जामिनेशन सेंटर बेसिकली कुछ स्टेट में होने वाला है, तो वो मैं डिटेल्स बता देता हूँ, जिसमें बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, दिल्ली, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड, ये सब स्टेट में आपका एग्जामिनेशन सेंटर रहने वाला है।
नेक्स्ट इसकी बात करूँ तो अगर आप लोग एग्ज़ाम देने के लिए जाते हो तो उस टाइम पे आप लोगों को कोई ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह नहीं दिया जाएगा, जो इस नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा गया है। नेक्स्ट अगर मैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की बात करूँ तो इसमें आपका 100 क्वेश्चंस रहने वाला है, जो 100 मार्क्स का होगा और ईच क्वेश्चंस के लिए आपका 1 मार्क्स दिया जाएगा। आपका टोटल टाइम ड्यूरेशन की बात करूँ तो इसमें 2 आवर्स का एग्ज़ाम आपका होने वाला है, जिसमें कौन सा कौन सा इसका सिलेबस की बात करो तो इसका सिलेबस में आपका जनरल इंग्लिश होने वाला है, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड टेस्ट होने वाला है, then logical reasoning रहेगा या जनरल नॉलेज और अवेयरनेस की तरफ से क्वेश्चन रहने वाली है। अगर ये multiple choice basically MCQ choice question रहने वाली है, इसमें 4 ऑप्शंस दिया जाएगा। अगर आप लोग कोई भी ऑप्शंस गलत कर देते हो तो उसके लिए आपका 1/4 मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा। और एग्जामिनेशन पेपर की बात करूँ तो इसमें hindi इंग्लिश दोनों लैंग्वेज पे एग्जामिनेशन पेपर रहने वाली है, तो आप लोग आपके हिसाब से वो देख लीजिएगा। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं, अगर आप लोग इसमें क्वालिफाई कर जाते हो तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्टेड फॉर्मेट में साइन करके लेके जाना पड़ेगा। तो मैं जो डॉक्यूमेंट्स का डिटेल्स दिया हुआ है वो मैं इस वीडियो में बता देता हूँ। तो फर्स्ट हो गया आपका ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म जो आप फिलअप करोगे वो फॉर्म को सेल्फ अटेस्टेड करने के बाद उसको लेके जाना है। उसके बाद इसके साथ जो 10th class का जो सर्टिफिकेट आपका होता है वो लेके जाना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपका जो पासिंग सर्टिफिकेट या मार्कशीट है वो आपको लेके जाना पड़ेगा। Then आपका जो डिग्री सर्टिफिकेट्स है वो आपको लेके जाना पड़ेगा। आपका कोई भी जो CGPA का और DGPA का जो परसेंटेज का जो फार्मूला है जो यूनिवर्सिटी से निकल के आता है नोटिस की तरफ से, वो आपको लेके जाना पड़ेगा। उसके बाद एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, ID proof लेके जाना पड़ेगा। ये सब डॉक्यूमेंट आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम लेके जाना पड़ेगा। अगर मैं एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ तो इसमें एप्लीकेशन फ़ीस 300 रुपीज़ रखा गया है। इसके साथ आपको बैंकिंग का जो चार्ज है वो आपको देना पड़ेगा। ये बेसिकली ऑनलाइन आपको सबमिट करना पड़ेगा, कोई भी ऑफलाइन प्रोसीड्योर इसमें नहीं है। नेक्स्ट चीज़ की बात करूँ तो इसमें आपका अगर आप लोग फॉर्म फिलअप करते हो, अगर उस टाइम पे कोई भी प्रॉब्लम या परेशानी आता है तो उस टाइम पे आप लोग ये जो ईमेल आईडी दिया हुआ है और ये जो फ़ोन नंबर दिया हुआ है उसमें आप लोग कॉल करके या ईमेल करके आप लोग उसमें बात कर सकते हो या प्रॉब्लम आप बता सकते हो उन लोगों को। नेक्स्ट बात करते हैं, इसका online application form already start हो चुका है 3 अगस्त। लास्ट डेट की बात करूँ तो 16 अगस्त 2021 तक रहने वाला है। यह है इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन। नेक्स्ट देखते हैं कैसे इसमें अप्लाई करना है। चलिए, यह है इसका Official Website. इस Official Website पे जाने के बाद आपको इस करियर ऑप्शन मिलेगा, तो इस करियर ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा recruitment for non executive 2021, click here for apply। तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एक विंडो ओपन होगा। विंडो ओपन होने के बाद आपको राइट साइड में एक स्मॉल विंडो रहने वाला है, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये हर एक चीज़ इसमें डिटेल्स दिया हुआ है। तो आपको लास्ट में जाने के बाद इसमें I have read and understood and agree abide my above instruction, ये सब पे क्लिक टिक करने के बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद आपका फॉर्म निकल के आ जाएगा, वो आपको फिलअप करना है एक एक करके। तो ये सब कुछ आपके हिसाब से देख लीजिएगा। ये है इसका कंप्लीट डिटेल्स ऑफ नोटिफिकेशन और इसमें कैसे अप्लाई करना है मैं सब कुछ वीडियो में डिटेल्स में बता दिया हूँ। इस नोटिफिकेशन का डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसके साथ साथ अप्लाई करने का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग आपके हिसाब से देख के उसमें अप्लाई कर सकते हो। और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, अगर कौन कौन लोग इसमें अप्लाई कर रहे हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। ये है इसका कंप्लीट डिटेल्स। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.